Hello friends, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहां पर UPSC Prelims एग्जाम 2023 के लिए मॉक टेस्ट की सीरीज चल रही है। आज आपका इसी क्रम में Mock Test-7 है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय या संस्थान ने पढ़े भारत अभियान की शुरुआत की? शिक्षा मंत्रालय, महिला और बाल विकास मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, नीति आयोग। शिक्षा मंत्रालय ने 100 दिवसीय पठन अभियान पढ़े भारत की शुरुआत की है। यह अभियान राष्ट्रीय शिक्षा नीति सन 2020 के अनुरूप है, जो स्थानीय या मातृभाषा में बच्चों के लिए आयु उपयुक्त पठन पुस्तकों की उपलब्धता सुनिश्चित करके बच्चों के लिए आनंदमय पठन संस्कृति को बढ़ावा देने पर जोर देता है। इसमें बाल वाटिका से लेकर एट्थ तक के बच्चे इसमें शामिल किए गए हैं, यानी उन पर विशेष फोकस दिया गया है। यानी एल के जी से लेकर इसमें एट्थ तक के जो बच्चे हैं उन पर खासा फोकस है। इस अभियान को foundational literacy and numeracy mission के विजन और लक्ष्यों के साथ भी जोड़ा गया है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा पहले का ए वाला, शिक्षा मंत्रालय। दूसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से फसल कटाई से संबंधित त्योहार हैं? मकर संक्रांति, पोंगल, बिहू। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। मकर संक्रांति की बात कर लेते हैं। मकर संक्रांति अपने आकाशीय पथ पर यात्रा करते सूर्य के मकर राशि में प्रवेश को दर्शाती है। मकर संक्रांति का दिन गर्मियों की शुरुआत और सूर्य की गति उत्तर की ओर होने का प्रतीक है। इस दिन से हिंदुओं के लिए 6 महीने की शुभ अवधि की शुरुआत होती है, जिसे उत्तरायण कहा जाता है। तो मकर संक्रांति का संबंध फसल कटाई से नहीं है। पोंगल की बात कर लेते हैं। पोंगल शब्द का अर्थ होता है उफान या फिर विप्लव। इसे थाई पोंगल के रूप में भी जाना जाता है और ये जो है 4 दिवसीय उत्सव है, यानी 4 दिन का उत्सव है, जो कि तमिल कैलेंडर के अनुसार थाई माह में मनाया जाता है, जब धान आदि फसलों की कटाई की जाती है। उस दिन लोग ईश्वर और भूमि की दानशीलता के प्रति अपना आभार प्रकट करने के लिए इसे मनाते हैं। तो पोंगल का संबंध जो है कहां से है? तमिल से है। बिहू की बात कर लें तो देखिए बिहू जो है असम का फेस्टिवल है, असम का त्योहार है। बिहू असम उत्सव है, असम का उत्सव है, यानी कि ये असम में फसलों की कटाई के साथ मनाया जाता है। असमिया नववर्ष की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए लोग रोंगाली या फिर माघ बिहू मनाते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला जो बिहू है ये भी फसल कटाई से संबंधित है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सेकंड का बी वाला, केवल 2 और 3।
तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसने पर्यावरण क्षरण से निपटने के लिए केन्या में हरित पट्टी आंदोलन शुरू किया? Rachel Carson, Sunderlal Bahuguna, Albert Schweitzer, Wangari Maathai. Rachel Carson पर्यावरण विज्ञान पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग के लेखक हैं और सुंदरलाल बहुगुणा के बारे में आप लोग जानते ही होंगे। सुंदरलाल बहुगुणा ने 1970 के दशक में हिमालय की ढलानों पर पेड़ों की रक्षा के लिए चिपको आंदोलन की स्टार्टिंग की थी। डॉक्टर स्विट्जर जो हैं, अल्बर्ट स्विट्जर जो हैं, ये यूरोप में अपने अस्पताल के लिए धन संचयन के साधन के रूप में यूरोप में लाभ संगीत कार्यक्रम और व्याख्यान देने के लिए प्रसिद्ध हुए हैं। बंगाई मिथाई ने हरित पट्टी आंदोलन की शुरुआत की है। तो केन्या में हरित पट्टी आंदोलन की शुरुआत करने वाले जो व्यक्ति हैं वो बंगाई मिथाई हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा तीसरे का डी वाला। चौथा प्रश्न है आपका, सी ड्रैगन अभ्यास 2022 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है, इसका आयोजन संयुक्त राज्य अमेरिका के गुआम में किया गया था, यह एक द्विवार्षिक अभ्यास है। सी ड्रैगन यूएसए नेवी द्वारा आयोजित एक वार्षिक अभ्यास है, न कि द्विवार्षिक, यानी कि ये ईयरली एक्सरसाइज है। और यह एक बहुराष्ट्रीय हाई एंड अभ्यास है, यानी इसमें कई सारे देश इसमें हिस्सा लेते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। ठीक है, सी ड्रैगन 2022 5 से लेकर 20 जनवरी के बीच यूएसए के गुआम में आयोजित किया गया था। इस अभ्यास में Bharat, USA, Australia, Japan, Canada और दक्षिण कोरिया की नौसेनाएँ शामिल हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही है। आपका सही आंसर है चौथे का ए, केवल एक। पांचवा प्रश्न है आपका, निजता के अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 17 निजता के अधिकार से संबंधित है। पुट्टस्वामी बनाम भारत संघ मामले 2017 में निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार घोषित किया गया था। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आर्टिकल 17 जो है वो अस्पृश्यता के अंत से संबंधित है, यानी अनटचेबिलिटी से संबंधित है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। निजता का अधिकार आपके संविधान के अनुच्छेद 21 में शामिल किया गया है, तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय ने के एस पुट्टस्वामी बनाम भारत संघ 2017 के ऐतिहासिक फैसले में निजता और इसके महत्व का वर्णन किया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। आपका सही आंसर है पांचवें का बी, केवल दो। छठवां प्रश्न है आपका, मानव विकास सूचकांक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। मानव विकास सूचकांक एक सांख्यिकीय उपकरण है जिसका उपयोग किसी देश की समग्र उपलब्धि को केवल उसके सामाजिक आयामों में मापने हेतु किया जाता है। देखिए यहाँ पर लिखा हो केवल उसके सामाजिक आयाम, वर्ष 1990 में इसे पाकिस्तानी अर्थशास्त्री डॉक्टर महबूब उल हक द्वारा प्रस्तुत किया गया था। मानव विकास सूचकांक एक सांख्यिकीय उपकरण है जिसका उपयोग किसी देश की सामाजिक और आर्थिक आयामों में समग्र उपलब्धि को मापने के लिए किया जाता है। इसमें केवल सामाजिक आयाम शामिल नहीं है, बल्कि इसमें आर्थिक आयाम भी शामिल हैं। किसी देश के सामाजिक और आर्थिक आयाम लोगों के स्वास्थ्य, उनकी शिक्षा प्राप्ति के स्तर और उनके जीवन स्तर पर आधारित होते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है केवल उसके सामाजिक आयाम नहीं, इसमें सामाजिक और आर्थिक दोनों ही आयाम शामिल हैं। आपका दूसरा वाला जो कथन है ये बिल्कुल सही है। वर्ष 1990 में पाकिस्तानी अर्थशास्त्री डॉक्टर महबूब उल हक द्वारा मानव विकास सूचकांक की अवधारणा प्रस्तुत की गई, जिसका प्रयोग संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा देश के विकास को मापने के लिए किया गया था। सूचकांक की गणना चार प्रमुख संकेतकों पर आधारित होती है, जिसमें शामिल हैं स्वास्थ्य के लिए जीवन प्रत्याशा, स्कूली शिक्षा के लिए अपेक्षित वर्ष, शिक्षा के लिए स्कूली शिक्षा के वर्षों का औसत और जीवन स्तर के लिए प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय। यानी इसमें चार आयाम शामिल हैं जिनके आधार पर इसका आकलन किया जाता है। चार संकेतक शामिल हैं, सॉरी आयाम में बोल रहा हूँ, चार संकेतक शामिल है इसमें। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन आपका सही है, आपका सही आंसर है छठवें का बी, केवल दो। सातवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर को सोर्स कोड के साथ वितरित किया जाता है। क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर में यूजर्स सोर्स कोड को कॉपी कर सकते हैं। सबसे पहली बात कर लेते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर की। तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर एक सॉफ्टवेयर है जो अपने स्रोत कोड के साथ वितरित किया जाता है, जो इसे अपने मूल अधिकारों के साथ उपयोग, संशोधन और वितरण के लिए उपलब्ध कराता है। यानी कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए एक कोई ए व्यक्ति है, इसने अपनी कंपनी के लिए कोई सॉफ्टवेयर बनवाया, बी कंपनी से इसने कोई सॉफ्टवेयर बनवाया, तो बी कंपनी जो सॉफ्टवेयर बना के देगी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, वो उसमें सॉफ्टवेयर के साथ साथ उसके बैकग्राउंड में जो कोडिंग की गई है, यानी किसी सॉफ्टवेयर में किसी सॉफ्टवेयर को बनाने के लिए पीछे बैकग्राउंड में कोडिंग होती है, तो वो कोडिंग भी प्रोवाइड करवाएंगे ताकि भविष्य में जो ए वाला व्यक्ति है, चाहे ये स्वयं उसमें एडिटिंग कर सकता है या किसी अन्य फर्म के थ्रू उसमें एडिटिंग करवा सकता है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर को ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर को सोर्स कोड के साथ वितरित किया जाता है। सेकंड वाला कथन आपका सही नहीं है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ क्लोज्ड सोर्स सॉफ्टवेयर में यूजर्स सोर्स कोड को कॉपी कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ क्लोज्ड, क्लोज्ड का मतलब होता है बंद। तो क्लोज्ड सॉफ्ट सोर्स सॉफ्टवेयर में यहाँ पर उपयोगकर्ता किसी प्रकार के परिणाम के बिना कोड के कुछ हिस्सों को कॉपी, संशोधित या हटा नहीं सकता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, केवल पहला वाला कथन सही है। तो आपका सही आंसर है सातवें का ए, केवल एक।
आठवां प्रश्न है आपका, बेरोजगारी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? संरचनात्मक बेरोजगारी बाजार में उपलब्ध नौकरियों और श्रमिकों के बेमेल कौशल से उत्पन्न होती है। तकनीकी बेरोजगारी प्रौद्योगिकी में परिवर्तन के कारण नौकरियों में होने वाला नुकसान है। घर्षणात्मक बेरोजगारी किसी अर्थव्यवस्था के भीतर स्वैच्छिक रोजगार संक्रमण का परिणाम है। प्रच्छन्न बेरोजगारी वह बेरोजगारी है जो वर्ष के कुछ निश्चित मौसमों के दौरान उत्पन्न होती है। यहाँ पर जितनी भी बेरोजगारी दी हुई है उनको अगर हम लोग एग्जाम्पल से समझेंगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएंगी कि कौन सी बेरोजगारी में क्या होता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं संरचनात्मक बेरोजगारी की। देखिए, मान लेते हैं कोई व्यक्ति है जिसने एक अच्छी खासी डिग्री हासिल की है, उसने बीटेक की डिग्री हासिल की है। हम मान लेते हैं कोई व्यक्ति है उसने बीटेक की डिग्री हासिल की है, लेकिन मार्केट में काम ही नहीं है। मार्केट में काम है इंटर पास वालों के लिए, आईटीआई वालों के लिए, पॉलिटेक्निक वालों के लिए जॉब है और उसी लेवल के पे स्केल भी है उनका। तो ऐसे में बीटेक वाला व्यक्ति उस तरह की जॉब नहीं करना चाहेगा। भाई वो ये सोचेगा हमने इतनी मेहनत की है, हमने आईआईटी से डिग्री ली है बीटेक की और उसके बावजूद भी हमें आईटीआई या पॉलिटेक्निक के बराबर जॉब करनी पड़े तो हम कभी नहीं करेंगे। तो ऐसे में लोग बेरोजगार रहना चाहेंगे। तो इस तरह की जो बेरोजगारी होती है वो संरचनात्मक बेरोजगारी कहलाती है। तकनीकी बेरोजगारी कहाँ होती है? तकनीकी बेरोजगारी को अगर भारत में देखना है तो आपके पास दो एग्जाम्पल हैं। पहला एग्जाम्पल है आपके जब सरकारी विभागों में कंप्यूटर लाया गया था तो बहुत से पुराने ऐसे लिपिक थे जो काफ़ी महीनों की ट्रेनिंग के बाद भी उसे सीख नहीं पाए, तो मजबूरी में कुछ लोगों ने विभाग ही छोड़ दिया, रिटायरमेंट ले लिया। दूसरा एग्जाम्पल आपके यहाँ जो रोडवेज हैं, रोडवेज बसों में जो कंडक्टर होते हैं उनके हाथ में कंप्यूटर टिकट वाली मशीन होती है जो कि उसी में टिकट प्रिंट भी हो जाता है। तो वहाँ पर भी वही हुआ, कई सालों के प्रशिक्षण के बाद भी जब कंडक्टर वो सीख नहीं पाए तो मजबूरी में उन्होंने अपने अंतिम क्षणों में, मान लीजिए कोई पचास साल का व्यक्ति था, उसने ये सोच लिया हमने पच्चीस तीस साल नौकरी कर लिया, चलिए कोई बात नहीं रिटायरमेंट ले लेते हैं, तो वहाँ पर भी यही हुआ। तो इस तरह की जो बेरोजगारी होगी वो तकनीकी बेरोजगारी कहलाएगी, यानी जब लोग नई तकनीकी के साथ अपने आप को समायोजित नहीं कर पाएंगे तो उस तरह की बेरोजगारी तकनीकी बेरोजगारी कहलाएगी। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन बिल्कुल सही है। या फिर ये तब भी हो सकती है, जैसे मान लीजिए किसी कंपनी में मनुष्यों की आवश्यकता नहीं रही, अब उसने रोबोट लगा दिए, तो ऐसे में भी बेरोजगारी हो सकती है। घर्षणात्मक बेरोजगारी का मतलब क्या होता है? घर्षण बेरोजगारी का आशय एक ऐसी स्थिति से है जब कोई व्यक्ति नई नौकरी की तलाश कर रहा होता है या नौकरियों के बीच स्विच कर रहा होता है, तो यह नौकरियों के बीच समय अंतराल को संदर्भित करती है। तो यहाँ पर आपका सी वाला कथन यह भी सही है। प्रच्छन्न बेरोजगारी की बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा प्रच्छन्न बेरोजगारी पाई जाती है, खास करके आपके एग्रीकल्चर सेक्टर में। ये भारत के जो कृषि क्षेत्र है, असंगठित क्षेत्र है, वहां पर सबसे ज़्यादा जो बेरोजगारी पाई जाती है वो प्रच्छन्न बेरोजगारी ही पाई जाती है। प्रच्छन्न का मतलब ये होता है कि जब किसी श्रम में, मान लीजिए किसी काम में एक व्यक्ति की आवश्यकता है, किसी काम को करने के लिए किसी एक व्यक्ति की आवश्यकता है, लेकिन वहां पर वही काम चार व्यक्ति कर रहे हैं, जबकि वहां पर जो मेहनताना है वो एक व्यक्ति को ही मिल रहा है, एक व्यक्ति के लायक ही उसमें मेहनताना मिल रहा है, तो चार व्यक्ति वहां पर लगे पड़े हैं। तो ऐसे में जो तीन व्यक्ति होंगे वो तो बिल्कुल बेकार रहेंगे। तो इस तरह की बेरोजगारी जो होगी प्रच्छन्न बेरोजगारी होगी। खास करके अपने यहाँ एग्रीकल्चर जो सेक्टर है, जो अपना यहाँ छोटे और सीमांत किसान हैं, उनके साथ ये समस्या है।
छोटी सी खेत का है, उनके पास छोटे से खेत का टुकड़ा है, मान लीजिए एक या दो बीघे का टुकड़ा है। अब एक या दो बीघे के खेत को करने के लिए वो एक किसान पर्याप्त है, लेकिन वो ऐसा करता नहीं है। वो अपने बीवी को भी लगा लेगा, अपने बच्चों को भी उसमें शामिल कर लेगा। तो यहाँ पर वो एक किसान उसे कर सकता था, लेकिन उसमें उसका पूरा परिवार लगा हुआ है एक खेत को करने के लिए। तो इस तरह की जो बेरोजगारी होगी वो प्रच्छन्न बेरोजगारी कहलाएगी। वहीं प्रच्छन्न बेरोजगारी में जो स्टेटमेंट दिया हुआ है ये मौसमी बेरोजगारी का है। मौसमी बेरोजगारी एक प्रकार की बेरोजगारी है जो वर्ष के कुछ निश्चित मौसमों के दौरान देखी जाती है। जैसे अपने बाहर उत्तर भारत में देखें तो हमारे यहाँ जो गेहूं का सीजन होता है, गेहूं कटने का सीजन होता है, तो उस समय तो रोजगार होता है, लेकिन जब मई जून का महीना आता है उस समय रोजगार होता ही नहीं है। तो इस तरह की जो बेरोजगारी होगी ये आपकी क्या कहलाएगी, मौसमी बेरोजगारी कहलाएगी, ना कि प्रच्छन्न बेरोजगारी। तो यहाँ पर आपका डी वाला यहाँ पर गलत है, आपका सही आंसर है आठवें का डी वाला। नौवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है, धर्मनिरपेक्षता का भारतीय दर्शन सर्वधर्म समभाव पर आधारित है। धर्मनिरपेक्षता का पश्चिमी मॉडल धर्म के आधार पर किसी भी सार्वजनिक नीति का प्रारूप तैयार करने का निषेध करता है। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है कि किसी राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, बल्कि राज्य सभी धर्मों का आदर करेगा। हमारे भारत में अभी धर्मनिरपेक्षता को अपनाया गया है। तो भारतीय जो दर्शन है, भारतीय दर्शन में सर्वधर्म समभाव वाली धर्मनिरपेक्षता है, अर्थात हम सभी धर्मों का आदर करते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। धर्मनिरपेक्षता के दो मॉडल हैं, एक तो अपने भारतीय परिवेश वाला मॉडल है और एक पश्चिमी परिवेश वाला मॉडल है। भारतीय परिवेश वाले मॉडल में हम लोगों ने धर्मनिरपेक्षता को चूज किया है, लेकिन इसके अलावा हम लोगों ने धर्म पर नियंत्रण भी रखा है। यानी हमारे यहाँ जरूरत पड़ने पर हम लोग धर्म में व्याप्त कुरीतियाँ, अंधविश्वास या पाखंड जो कि मानव जीवन को प्रभावित करते हैं, तो उनको हम बदलने के लिए, उनको रोकने के लिए हमारे भारत में कानून भी बनाए जाते हैं। वहीं वेस्टर्न कल्चर की बात करें, यानी पश्चिम की बात करें, तो पश्चिम में राज्य बिल्कुल अलग रहता है, राज्य को कोई मतलब ही नहीं है। आपके धर्म में कोई भी पाखंड है, अंधविश्वास है, कोई भी ऐसी प्रथा है, तो उससे राज्य को कोई लेना देना नहीं है, राज्य उसे रोकने के लिए कोई प्रयत्न नहीं करेगा, कोई कानून नहीं बनाएगा। तो वही बात यहाँ पर लिखी हुई है कि धर्मनिरपेक्षता का पश्चिमी मॉडल धर्म के आधार पर किसी भी सार्वजनिक नीति, सार्वजनिक नीति का मतलब कोई कानून का प्रारूप तैयार करने का निषेध करता है। ये बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा नौवें का सी, एक और दो दोनों। दसवां प्रश्न है आपका, लिथियम आयन बैटरी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है, इनका उपयोग व्यापक रूप से इलेक्ट्रिक वाहनों और एरोस्पेस उद्योग में किया जाता है। चिली लिथियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। लिथियम आयन बैटरी या ली आयन बैटरी एक प्रकार की रिचार्जेबल बैटरी है। बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट होता है जो आयनिक गति और दो इलेक्ट्रोड की अनुमति देता है। वैद्युत अपघट के कारण इसमें आयनों का संचार होने के साथ दो इलेक्ट्रोड होते हैं। इसका अनुप्रयोग इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के रूप में, टेलीकम्युनिकेशन में, एरोस्पेस और औद्योगिक अनुप्रयोग भी होता है, यानी इलेक्ट्रिक वाहनों में भी इसका प्रयोग होता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है।
लिथियम वर्तमान में कठोर चट्टान या खारी खानों से उत्पन्न होता है। विश्व में ऑस्ट्रेलिया लिथियम उत्पादन करने के मामले में पहले स्थान पर आता है, वहीं चिली का जो है सेकंड नंबर है। तो यहाँ पर आपका दूसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है। आपका सही आंसर है दसवें का ए, केवल एक। ग्यारहवां प्रश्न है अब आपका, सी बॉक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, यह राष्ट्रीय महिला आयोग और आईआईटी कानपुर द्वारा संयुक्त रूप से विकसित एक ऑनलाइन शिकायत प्रबंधन प्रणाली है। संगठित और असंगठित क्षेत्र में काम करने वाली महिलाएं सी बॉक्स में अपनी शिकायत दर्ज करा सकती हैं। देखिए, बात करें यहाँ पर सी बॉक्स की, तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार ने कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से संबंधित शिकायतों को दर्ज करने के लिए यौन उत्पीड़न इलेक्ट्रॉनिक बॉक्स सी बॉक्स नामक एक ऑनलाइन शिकायत प्रबंधन प्रणाली विकसित की है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। इसे महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने विकसित किया है, न कि राष्ट्रीय महिला आयोग और आईआईटी कानपुर ने। यह यौन उत्पीड़न इलेक्ट्रॉनिक बॉक्स भारत सरकार का एक प्रयास है कि हर महिला, चाहे वह संगठित हो या असंगठित, निजी या सार्वजनिक क्षेत्र में काम कर रही हो, यौन उत्पीड़न से संबंधित शिकायतों के पंजीकरण की सुविधा के लिए सिंगल विंडो एक्सेस प्रदान करने का एक ये प्रयास है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन जो है ये सही है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ग्यारह का बी वाला, केवल दो। बारहवां प्रश्न है आपका, नागरिकता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, वर्ष 1955 का नागरिकता अधिनियम नागरिकता प्राप्त करने के चार तरीके निर्धारित करता है। भारतीय संविधान नागरिक शब्द को परिभाषित नहीं करता है। नागरिकता अधिनियम 1955 इसके तहत पांच तरीकों से नागरिकता का निर्धारण किया जाता है, जिनमें पहला तरीका जन्म है, दूसरा देशीकरण है, तीसरा पंजीकरण है, चौथा क्षेत्र का समावेश है और पांचवा वंश पर आधारित है। तो इसमें चार तरीके नहीं है, बल्कि इसमें पांच तरीके हैं। तो आपका पहला वाला कथन यहाँ पर गलत हो जाएगा। नागरिकता संविधान के तहत संघ सूची में सूचीबद्ध है और इस प्रकार यह संसद के विशेष क्षेत्राधिकार में शामिल है। संविधान में नागरिक शब्द को परिभाषित नहीं किया गया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही नहीं है, तो आपका सही आंसर होगा बारह का ए, केवल एक सही नहीं है। तेरहवां प्रश्न है आपका, ग्रेट निकोबार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है, यह निकोबार द्वीप समूह का सबसे उत्तरी द्वीप है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह दस डिग्री चैनल द्वारा पृथक होते हैं।
ग्रेट निकोबार निकोबार द्वीप समूह का सबसे उत्तरी नहीं बल्कि सबसे दक्षिणी द्वीप समूह है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह दस डिग्री चैनल जल निकाय के द्वारा पृथक होते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये बिल्कुल सही है। देखिए चैनल जो है दो भूमियों के बीच में, दो भूमिखंडों के बीच में फैले सक्रिय समुद्र को चैनल के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा तेरह का बी, केवल दो। चौदहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ राष्ट्रीय उद्यान है और दूसरी तरफ उनके स्थान है। गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात, एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान केरल, कुनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश। देखिए गिर राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य गुजरात के जूनागढ़ जिले में स्थित है। तो आपका पहला वाला युग्म यहाँ पर सही सुमिलित है। वहीं बात करें एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान की, तो यह केरल के इदुक्की जिले के देवीकुलम तालुक में दक्षिणी पश्चिमी घाट के उच्च पर्वतमाला में स्थित है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। कुनो राष्ट्रीय उद्यान मध्य भारत के यानी मध्य प्रदेश के विंध्य पहाड़ियों में स्थित है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन ये भी सही है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित किया गया था और यह मध्य प्रदेश में स्थित है। तो यहाँ पर आपका चौथा वाला भी सही है। यहाँ पर आपके सभी चारों युग्म सही सम्मिलित हैं। तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर चौदह का डी, सभी चारों युग्म। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। पहला है, प्रस्तावना भारत को एक संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित करती है। चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर द्वारा धर्मनिरपेक्ष शब्द को प्रस्तावना में शामिल किया गया था। भारतीय समाजवाद का उद्देश्य सभी निजी संपत्ति को समाप्त करना है। प्रस्तावना के अनुसार संविधान के अधिकार का स्रोत भारत के लोग हैं। प्रस्तावना भारत को एक संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित करती है। प्रस्तावना में वर्णित सभी उद्देश्य नागरिकों को न्याय, स्वतंत्रता, समानता सुनिश्चित करने और राष्ट्र की एकता और अखंडता को बनाए रखने हेतु बंधुत्व को बढ़ावा देते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन तो वैसे ही गलत हो जाएगा। पहली बात तो यह चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौहत्तर में नहीं हुआ है, ये उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ है। तो हमारे प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के द्वारा प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द को शामिल किया गया है, न कि चवालीसवें द्वारा। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। तीसरा वाला कथन है यहाँ पर भारतीय समाजवाद का उद्देश्य निजी संपत्ति को समाप्त करना है। देखिए तीसरा वाला कथन हमारे यहाँ सही नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ मिश्रित अर्थव्यवस्था का कॉन्सेप्ट अपनाया गया है, जिसमें निजी सेक्टर भी है और पब्लिक सेक्टर भी है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके दो और तीन कथन गलत हैं, तो आपका सही आंसर होगा पंद्रह का बी, केवल दो और तीन सही नहीं है।
सोलहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। तेल रिसाव से समुद्री स्तनधारियों को अल्पताप या हाइपोथर्मिया हो सकता है। जल की सतह पर मौजूद तेल को भौतिक रूप से अलग करने के लिए स्कीमर का उपयोग किया जा सकता है। कच्चा तेल पक्षियों के पंखों और फर के तापरोधक और जलरोधक गुणों को नष्ट कर देता है। अतः अल्पताप या हाइपोथर्मिया होने के कारण तेल से लिप्त जो पक्षी होते हैं या समुद्री स्तनधारी होते हैं उनकी मृत्यु हो सकती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है, तेल रिसाव से समुद्री स्तनधारियों को अल्पताप या हाइपोथर्मिया हो सकता है। आपका दूसरा वाला कथन ये भी सही है। देखिए, स्कीमर जल की सतह पर मौजूद तेल को भौतिक रूप से अलग करने के लिए उपयोग किए जाने वाला एक उपकरण है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है। तो आपका सही आंसर है सोलह का सी, एक और दो दोनों। सत्रहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद चवालीस समान नागरिक संहिता से संबंधित है। भारत में आपराधिक कानून एक समान है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चवालीस में वर्णित है कि राज्य भारत के पूरे क्षेत्र के नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा। तो यहाँ पर पहला वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है, भारत में आपराधिक कानून एक समान है और सभी पर समान रूप से लागू होते हैं, चाहे उनकी धार्मिक मान्यताएं कुछ भी हों। तो यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर सत्रह का सी, यानी एक और दो दोनों। अठारहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद तेईस, अनुच्छेद इकतालीस, अनुच्छेद बारह। उपर्युक्त में से भारतीय संविधान के कितने अनुच्छेद मानवाधिकार प्रावधानों की सार्वभौम घोषणा में निर्धारित मूल्यों को संरक्षित करते हैं? केवल एक अनुच्छेद, केवल दो अनुच्छेद, केवल तीन अनुच्छेद या सभी चारों अनुच्छेद? मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा यानी universal declaration of human rights UDHR मानवाधिकारों के इतिहास में एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है। विश्व के सभी क्षेत्रों के विभिन्न कानूनी और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाले प्रतिनिधियों द्वारा तैयार ये घोषणा पत्र इसको 10 दिसंबर 1948 को पेरिस में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा सभी लोगों और सभी राष्ट्रों के लिए उपलब्धियों के एक सामान्य मानक के रूप में घोषित किया गया था। इसमें पहली बार मौलिक मानवाधिकारों को सार्वभौमिक रूप से संरक्षण का वर्णन किया गया और इसका 500 से अधिक भाषाओं में अनुवाद भी किया गया। तो ये जो दस्तावेज है इसका प्रभाव हमारे भारतीय संविधान के कुछ अनुच्छेदों अनुच्छेदों पर भी पड़ता है। जैसे जो यूडीएचआर है इसका भी एक अपना संविधान प्रारूप तैयार हुआ। तो इसका यूडीएचआर का जो अनुच्छेद सात है, यूडीएचआर का जो अनुच्छेद सात है, यूडीएचआर के अनुच्छेद सात में विधि के समक्ष समता की बात की गई है और जो कि हमारे संविधान में भी अनुच्छेद चौदह में यही सेम बात की गई है, तो अनुच्छेद चौदह पे पड़ता है। यूडीएचआर का जो अनुच्छेद चार है, इसका जो अनुच्छेद चार है ना, इसमें लिखा गया है दासता से मुक्ति या दासता से स्वतंत्रता। तो हमारे संविधान में जो अनुच्छेद तेईस है उसमें भी तो यही है, बलाश्रम से मुक्ति, यानी कोई हमसे जबरन श्रम नहीं करवा सकता है, जबरन काम नहीं ले सकता है। तो ये इसका प्रभाव हमारे अनुच्छेद तेईस पर भी पड़ा है। अनुच्छेद इकतालीस की बात करें, देखिए इसमें जो यूडीएचआर का अनुच्छेद तेईस एक है, यहाँ पर एक तरफ यूडीएचआर के अनुच्छेद लिखे जा रहे हैं, तो अनुच्छेद इसका जो तेईस एक है इसमें काम का अधिकार है और सेम यही अधिकार हमारे अनुच्छेद इकतालीस में भी है। अनुच्छेद बारह में जो हमारे यहाँ पर वर्णित है उससे इसका कोई लेना देना नहीं है, तो अनुच्छेद बारह इसमें नहीं आता है। तो हमारे संविधान के अनुच्छेद चौदह, तेईस और इकतालीस, इसके अलावा कुछ और अनुच्छेद भी हैं, वो भी हमारे संविधान में उन पर भी प्रभाव पड़ा है। तो यहाँ पर तो केवल चार अनुच्छेद हमारे संविधान के दिए हुए हैं, हमें उनमें से ही छांटना है। तो उनमें से हमारे जो संविधान के यहाँ पर तीन अनुच्छेद हैं, इन पर यूडीएचआर के दस्तावेज का प्रभाव पड़ा है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा अठारह का सी, केवल तीन अनुच्छेद। उन्नीसवां प्रश्न है आपका, ईस्टर्न स्कैम्प डियर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। पहला है ईस्टर्न स्कैम्प डियर केवल नेपाल और भूटान में पाया जाता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसे सुभेद श्रेणी में शामिल किया गया है। भारतीय उपमहाद्वीप में स्वैम्प डियर की तीन उप प्रजातियां पाई जाती हैं। इनमें एक है वेस्टर्न स्वैम्प डियर, ये खास करके नेपाल में पाया जाता है। साउथर्न स्वैम्प डियर यानी कि जिसको हार्ड ग्राउंड बारहसिंगा के नाम से जाना जाता है, ये मध्य और उत्तर भारत में पाया जाता है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाने वाले ईस्टर्न स्वैम्प डियर हैं। यानी ईस्टर्न स्वैम्प डियर केवल नेपाल और भूटान में ही नहीं पाया जाता है, बल्कि भारत के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, उत्तर प्रदेश, इनमें भी पाया जाता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला गलत हो जाए क्योंकि यहाँ पे केवल शब्द लगा हुआ है। आपका सेकंड वाला जो कथन है ये बिल्कुल सही है। आईयूसीएन की रेड सूची में इसे सुविध श्रेणी में शामिल किया गया है। इसके अलावा इसे साइट्स की परिशिष्ट वन में भी शामिल किया गया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये सही है। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा सही नहीं है, केवल पहला वाला सही नहीं है, तो आपका सही आंसर होगा उन्नीस का ए, केवल एक सही नहीं है। बीसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भारत में ईडब्ल्यूएस के लिए दस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान केवल भारतीय संविधान के अनुच्छेद सोलह में संशोधन करके किया गया था। क्रीमी लेयर एक ऐसी अवधारणा है जिससे निर्धारित होने वाली सीमा के दायरे में ही ओबीसी आरक्षण के लाभ प्राप्त होते हैं।
आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण यानी ईडब्ल्यूएस के लिए 10% के आरक्षण को 103वें संविधान संशोधन अधिनियम जो कि सन 2019 में पारित किया गया था, इसके द्वारा अनुच्छेद 15 और अनुच्छेद 16 में संशोधन द्वारा प्रस्तुत किया गया था। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन स्वतः ही गलत हो जाएगा, क्योंकि यहां लिखा हुआ है कि भारत में ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण का प्रावधान केवल भारतीय संविधान के अनुच्छेद 16 में संशोधन करके किया गया। नहीं, केवल अनुच्छेद 16 में नहीं हुआ बल्कि अनुच्छेद 15 में भी संशोधन किया गया। अनुच्छेद 15 में इसका एक उप, उप अनुच्छेद 15(6 जोड़ा गया और 16 में इसका उप अनुच्छेद 16(6 जोड़ा गया। तो ऐसे करके ईडब्ल्यूएस के लिए प्रावधान इसमें शामिल किए गए। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। क्रीमी लेयर एक अवधारणा है जो एक सीमा निर्धारित करती है जिसके भीतर ओबीसी आरक्षण के लाभ लागू होते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये सही हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा 20 का बी, केवल 2। इक्कीसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, प्रत्येक संसदीय बैठक का पहला घंटा प्रश्नकाल के लिए निर्धारित किया जा किया गया है। संसदीय नियम पुस्तिका में शून्यकाल का उल्लेख नहीं है। प्रश्नकाल में तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। प्रत्येक संसदीय बैठक का पहला घंटा प्रश्नकाल के लिए निर्धारित किया गया है। तो यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है और इस घंटे के दौरान संसद सदस्य मंत्रियों से सवाल पूछते हैं और उन्हें अपने मंत्रालयों के कामकाज के लिए जवाबदेह ठहराते हैं। सेकंड वाला जो कथन है आपका, ये वाला कथन ये भी सही है। शून्यकाल एक भारतीय संसदीय नवाचार है। संसदीय नियम पुस्तिका में इसका उल्लेख नहीं है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। अगला है, प्रश्नकाल में तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ये तीन प्रकार के प्रश्नों में तारांकित प्रश्न होते हैं, अतारांकित प्रश्न होते हैं और अल्प सूचना वाले प्रश्न होते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपके तीनों ही कथन यहाँ पर सही है। तो आपका सही आंसर होगा इक्कीस का डी, यानी एक, दो और तीन। बाईसवां प्रश्न है आपका, उचित और लाभकारी मूल्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। उचित और लाभकारी मूल्य यानी फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस सरकार द्वारा घोषित मूल्य है। इसका निर्धारण कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिश के आधार पर किया जाता है। उचित और लाभकारी मूल्य सरकार द्वारा घोषित मूल्य है जिस पर मिलें किसानों से खरीदे गए गन्ने का भुगतान कर, कानूनी रूप से करने के लिए बाध्य होती हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है। इसे कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिश के आधार पर निर्धारित और आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति द्वारा घोषित किया जाता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है। तो आपका सही आंसर होगा बाईस का सी, एक और दो दोनों।
तेईसवां प्रश्न है आपका, यह समिति जांच करती है और सदन को रिपोर्ट करती है कि संसद द्वारा प्रत्यायोजित या संविधान द्वारा प्रदत्त विनियम, नियम, उपनियम तथा नियमावली बनाने की शक्तियों का उपयोग कार्यपालिका द्वारा उचित रूप से किया जा रहा है। उपर्युक्त कथन निम्नलिखित संसदीय समितियों में से किसका बेहतर रूप से वर्णन करता है? सरकारी आश्वासन समिति, अधीनस्थ विधान समिति, सदन के पटल पर रखे गए दस्तावेज संबंधी समिति, लाभ के मतों पर संयुक्त समिति। सरकारी जो आश्वासन समिति है तो यह समिति समय समय पर मंत्रियों द्वारा सदन में दिए गए आश्वासनों, वादों और वचनों की जांच करती है और रिपोर्ट करती है कि उन्हें किस सीमा तक पूरा किया गया है। तो ये सरकारी आश्वासन समिति नहीं है। इसके बाद आ जाती है आपकी अधीनस्थ विधान समिति। तो अधीनस्थ विधान समिति जांच करती है और सदन को रिपोर्ट करती है कि संसद द्वारा प्रत्यायोजित या संविधान द्वारा प्रदत्त विनियम, नियम, उपनियम तथा नियमावली बनाने की शक्तियों का उपयोग कार्यपालिका द्वारा उचित रूप से किया जा रहा है। तो यहाँ पर आपका ये अधीनस्थ विधान समिति से संबंधित है। एक अगली समिति है सदन के पटल पर रखे गए दस्तावेजों से संबंधित समिति, जिसका गठन उन्नीस सौ पचहत्तर में किया, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में समिति का गठन किया गया था। तो लोकसभा में इस समिति में पंद्रह सदस्य होते हैं, जबकि राज्यसभा में इसमें दस सदस्य होते हैं। यह मंत्रियों द्वारा सदन के पटल पर रखे गए सभी दस्तावेजों की जांच करती है कि वे संविधान के प्रावधानों या संबंधित अधिनियम या नियम का पालन करते हैं या नहीं। लाभ के पदों पर संयुक्त समिति ऐसी कोई समिति नहीं है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा तेईस का बी वाला, अधीनस्थ विधान समिति। चौबीसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति विवेकाधीन शक्ति नहीं है। लघुकरण का अर्थ है सजा के स्वरूप में परिवर्तन किए बिना उसकी अवधि को कम करना। राष्ट्रपति की क्षमादान की जो शक्ति है ये पूर्ण नहीं है। राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर इसका प्रयोग किया जाता है। हालांकि संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर एक के तहत राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की सलाह को एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं और यदि मंत्रिपरिषद इसके विरुद्ध निर्णय लिया तो राष्ट्रपति के पास इसका पालन करने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है कि राष्ट्रपति की क्षमादान की जो शक्ति है ये विवेकाधीन शक्ति नहीं है, इसके लिए भी वो मंत्रिमंडल पर डिपेंड है। सेकंड वाला कथन यहाँ पर ये वाला कथन गलत है। लघुकरण का अर्थ है सजा की प्रकृति में परिवर्तन, जैसे मृत्युदंड को कठोर कारावास में बदल देना। तो लघुकरण का अर्थ ये होता है, ना कि सजा के स्वरूप में परिवर्तन किए बिना उसकी अवधि को कम करना। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है चौबीस का ए, केवल एक।
पच्चीसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड एक वैधानिक निकाय और बाजार नियामक है। प्रतिभूति अपीली न्यायाधिकरण के पास सिविल कोर्ट के समान शक्तियां होती हैं। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने निवेशकों को शिक्षित करने वाला एक मोबाइल ऐप सारथी लॉन्च किया है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी Securities and Exchange Board of India SEBI वर्ष उन्नीस सौ बानवे में स्थापित एक वैधानिक निकाय है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेबी के मूल कार्यों में प्रतिभूतियों में निवेश करने वाले निवेशकों के हितों का संरक्षण, प्रतिभूति बाजार के विकास का उन्नयन करना और उसे विनियमित करना है। आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। सेबी के पास दीवानी न्यायालय के समान शक्तियां प्राप्त हैं। इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति सेट के निर्णय अथवा आदेश से असंतुष्ट है तो वह सर्वोच्च न्यायालय में अपील कर सकता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। सेबी ने मोबाइल ऐप सारथी लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य निवेशकों के बीच प्रतिभूति बाजार, म्यूचुअल फंड, व्यापार और निपटान के केवाईसी प्रक्रिया, हालिया बाजार के विकास और निवेशक शिकायत निवारण तंत्र आदि से संबंधित बुनियादी अवधारणाओं के बारे में जागरूकता फैलाना है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपके तीनों ही कथन सही हैं। तो आपका सही आंसर है पच्चीस का डी, यानी एक, दो और तीन। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।